आप सभी का आपके अपने YouTube channel super duper study में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग Class 11th Political Science के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। और देखिए यहाँ पर मैं आपको जो इसका आंसर बताऊंगा बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा, एकदम किताबी लैंग्वेज नहीं होने वाला है, जो भी लैंग्वेज होगा सर एकदम अपना लैंग्वेज है। तो देखिए हमारे पास आज का जो क्वेश्चन है क्या है, यहाँ पर है कि राजनीतिक सिद्धांत से आप क्या समझते हैं। यानी देखिए जो चैप्टर है, चैप्टर का भी नाम है राजनीतिक सिद्धांत, और यहाँ पर आपको बताना है कि राजनीतिक सिद्धांत का मतलब एक्चुअल में होता क्या है। तो देखिए इसका जो आंसर है क्या है कि राजनीतिक सिद्धांत का संबंध राजनीति के अध्ययन से है। राजनीति यानी कि जो पॉलिटिक्स होता है आपका, जो पॉलिटिक्स का जो हम लोग स्टडी करते हैं, तो यहाँ पर राजनीतिक सिद्धांत का जो एक्चुअल में जो यहाँ पर रिलेशन है, जो संबंध है, किससे है, तो राजनीति के अध्ययन से है, यानी कि पॉलिटिक्स के स्टडी से है। आगे देखिए, आगे आपका क्या है कि राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत राजनीति के भिन्न भिन्न पक्षों, विशेषकर राज्य के मौलिक सिद्धांतों तथा इसके भूत और वर्तमान का अध्ययन किया जाता है। देखिए एक्चुअल में जो आपका राजनीतिक सिद्धांत होता है ना, इसमें हम लोग क्या करते हैं, जो राजनीति के जो भिन्न भिन्न जो पक्ष होते हैं, विशेषकर अगर बोला जाए तो राज्य का जो मौलिक सिद्धांत होता है, ठीक है, चाहे ये आपका मतलब भूत हो, यानी कि एक्चुअल में भूत मतलब वो वाला भूत नहीं जो डरावना भूत नहीं, मतलब जो बीता हुआ जो चीज़ है, या फिर यहाँ पर जो वर्तमान का जो भी चीज़ होता है, इसी चीज़ का हम लोग यहाँ पर अध्ययन करते हैं, यानी कि स्टडी करते हैं। इसकी परिभाषा अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग प्रकार से दी है। देखिए ये जो आपका राजनीतिक सिद्धांत है ना, मतलब इसका जो डेफिनेशन है, इसका जो परिभाषा है, अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग टाइप का दिया है। तो चलिए एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं कि जो यहाँ पर जो कुछ विद्वान है, जहाँ पर राजनीतिक सिद्धांत का जो डेफिनेशन दे रहे हैं, किस प्रकार से दे रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला है क्या है, जिनका नाम है डेविड हेल्ड। तो डेविड हेल्ड यहाँ पर राजनीतिक सिद्धांत का डेफिनेशन किस प्रकार से देते हैं, देखिए यहाँ पर ध्यान से। तो सर्वप्रथम डेविड हेल्ड कहते हैं, क्या कहते हैं कि राजनीतिक जीवन से संबंधित अवधारणाओं का एक ऐसा ताना बाना है जिसमें शासन और राज्य की प्रकृति और मनुष्य की राजनीतिक क्षमताओं का विवरण शामिल है। देखिए यहाँ पर डेविड हेल्ड क्या बोलते हैं, मतलब ये जो राजनीतिक सिद्धांत होता है, इसमें जो राजनीतिक जीवन से संबंधित अवधारणाओं का यहाँ पर एक ऐसा ताना बाना है ना सर, जिसमें शासन और राज्य का प्रकृति और मनुष्य का जो राजनीतिक क्षमता होता है कंप्लीट यहाँ पर इंक्लूड होता है, यानी कि शामिल होता है। बात को एक बार फिर से समझ लीजिए, आपका ये जो राजनीतिक सिद्धांत है, कौन कहते हैं ऐसे, तो डेविड हेल्ड। डेविड हेल्ड क्या बोलते हैं, जो आपका राजनीतिक सिद्धांत है ना, ये राजनीतिक जीवन से संबंधित क्या है, यहाँ पर राजनीतिक जीवन से संबंधित जो भी अवधारणा है इसका एक ताना बाना है, जिसमें जो हमारा जो शासन है, जो हमारा राज्य है, इसका जो प्रकृति होता है और मनुष्य का जो राजनीतिक जो क्षमता होता है, इसका जो कंप्लीट जो विवरण होता है, हर एक चीज इसमें इंक्लूड रहता है। ठीक है सर, ये कौन बोल रहे हैं? तो ये बोल रहे हैं डेविड हेल्ड। और आगे देखिए और बहुत सारे विद्वान हैं जो अलग अलग बात बोलेंगे, अलग अलग डेफिनेशन बोलेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास और एक विद्वान है जिनका नाम है जॉर्ज केटलिन। जॉर्ज केटलिन क्या बोलते हैं देखिए, इसकी दूसरी परिभाषा जॉर्ज केटलिन देते हैं। क्या बोलते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत में राजनीतिक दर्शन तथा राजनीतिक विज्ञान दोनों सम्मिलित है। बात को समझ सकते हैं आप लोग। यहाँ पर यहाँ पर डेविड हेल्ड क्या बोलते हैं, तो डेविड हेल्ड यहाँ पर बोलते हैं कि जो हमारा राजनीतिक सिद्धांत है इसमें राजनीतिक जीवन से संबंधित जो भी अवधारणा है ये क्या है कि इसका ताना बाना है। इसमें हमारा जो शासन होता है, जो राज्य होता है, इसकी जो प्रकृति है और मनुष्य का जो भी राजनीतिक क्षमता होता है, हर एक चीज इसमें शामिल होता है। और जॉर्ज कैटलिन क्या बोलते हैं कि जो हमारा राजनीतिक सिद्धांत है इसमें हमारा राजनीतिक दर्शन और राजनीतिक विज्ञान दोनों के दोनों इसमें सम्मिलित है, यानी कि दोनों इंक्लूड है सर। इस प्रकार से बोला जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी प्रकार से आपको समझना है। ये तो रहा हमारा राजनीतिक सिद्धांत का ये कुछ इस प्रकार से जो डेफिनेशन है। बहुत सारे विद्वान अलग अलग प्रकार के डेफिनेशन बोल रहे हैं और यहाँ पर इसका जो मेन डेफिनेशन होगा कुछ इस प्रकार से होगा। इसको भी सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए। तो देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है कि इस प्रकार विभिन्न परिभाषाओं से यह स्पष्ट होता है कि जब कोई विद्वान राजनीतिक समस्याओं का विश्लेषण करता है, जो भी हमारा राजनीतिक समस्या होगा, यानी कि जो भी पॉलिटिकल जो भी प्रॉब्लम्स होंगे तथा वर्तमान विवादित राजनीतिक अवधारणाओं की आलोचनात्मक समीक्षा प्रस्तुत करते हुए अपने विचारों का एक ढांचा प्रस्तुत करता है अथवा जो निष्कर्ष निकालते हैं उन्हें राजनीतिक सिद्धांत कह सकते हैं। तो एक्चुअल में जो राजनीतिक सिद्धांत का जो मीनिंग होता है यहाँ पर, यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये जो मतलब हुआ यही होता है सर। इसको सबसे पहले आप लोग अच्छे तरीके से समझ लीजिए कि यहाँ पर ये जो यहाँ पर कहा जा रहा है इसका कहने का मतलब क्या है, बात को समझिए। देखिए यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि इस प्रकार विभिन्न परिभाषाओं से यह स्पष्ट होता है कि जब कोई विद्वान जो भी हमारा राजनीतिक समस्या है, ठीक है, इसका विश्लेषण करता है, देखता है कैसा है कैसा नहीं है, और वर्तमान टाइम में जो प्रेजेंट टाइम में जो भी विवादित जो भी हमारा जो भी राजनीतिक अवधारणा है उसका जब आलोचनात्मक समीक्षा प्रस्तुत करता है, मतलब उसके बारे में देखेंगे, देखेगा कोई, मतलब कुछ बोलेगा, आलोचना करना मतलब समझते हैं ना, उसके बारे में ज्यादा से ज्यादा बोलेगा। तो जब उसके बारे में आलोचनात्मक समीक्षा प्रस्तुत करते हुए क्या करता है, अपना जो भी विचार होता है, जब उसका एक ढांचा, ठीक है, जब उसका एक ढांचा प्रस्तुत करता है, या फिर आप बोल सकते हैं कि उससे जो भी निष्कर्ष निकलते हैं ना, उन्हीं को बोला जाता है राजनीतिक सिद्धांत। तो बस सर ये जो हमारा प्यारा सा और इंपॉर्टेंट सा जब क्वेश्चन था ना हमारा राजनीतिक सिद्धांत, कि राजनीतिक सिद्धांत का क्या मतलब होता है, तो बस राजनीतिक सिद्धांत का यहां से लेकर यहां तक का जो मतलब है यही होता है। और यहां पर शायद मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बताया, शायद आपको समझ भी आया होगा।
और इसी प्रकार से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बोलिए, पूरा चैप्टर का क्वेश्चंस बोलिए, हर एक चीज मिल जाएगा सर। केवल आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं ना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, अच्छा अच्छा कमेंट्स करना ना भूलिएगा और बेल का जो आइकन है ना सर, उसको दबा दीजिए, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।